दोस्तों, मैं एपी विश्वकर्मा स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब मंच पर। और दोस्तों, हम अपने इस यूट्यूब मंच पर sales, marketing and motivational video upload करते हैं ताकि आपकी ज़िंदगी में कुछ वैल्यू ऐड हो सके और हम कुछ आपके ज़िंदगी में जो चेंजेज हो रहे हैं उसमें कुछ कंट्रीब्यूशन कर सके। दोस्तों, आज का वीडियो इम्पोर्टेंट है और हमारे मतलब जो हमारे व्यूवर्स होते हैं, जो सब्सक्राइबर्स होते हैं, उनके डिमांड पे बनाया जा रहा है। उनका ये कहना है कि आप बताइए कि हम जो PCD को रन करते हैं, जो फार्मा फ्रेंचाइजी को रन करते हैं, उसको कैसे सेल्स को इंक्रीज कर सकते हैं और कैसे उसको प्रॉफिटेबल में ला सकते हैं। दोस्तों, अगर आप लोग PCD करते हैं तो आप, दोस्तों जो लोग PCD करते हैं उनको पता है कि PCD का मतलब होता है प्रोपेगेंडा कम डिस्ट्रीब्यूशन। लोग इसको पीडी कंपनी पीडी कंपनी कहते हैं, बट प्रोपेगेंडा कम डिस्ट्रीब्यूशन होता है या फार्मा फ्रेंचाइजी होता है। ये जो बहुत सारी कंपनियां क्या होती है कि मतलब जो ऑल ओवर इंडिया में काम नहीं कर रही हैं और उनका मैन्युफैक्चरिंग हो रहा है, वो हर जगह पे स्टेट वाइज या डिस्ट्रिक्ट वाइज जो है मतलब कुछ कुछ लोगों को वहाँ पे फार्मा Frenchise कर देती है, ऑथराइज कर देती है कि वहाँ पे आप काम कीजिए। एक मतलब उन लोग में एग्रीमेंट करके उनका एक सर्टेन एरिया फिक्स कर दिया जाता है, उसी में उन लोगों को काम करने के लिए अलाउ रहता है। और यहाँ जो लोग करते हैं उनको फ़ायदा ये होता है कि एक छोटे से बजट में, मतलब दस हज़ार से बीस हज़ार से लेकर के वो बहुत सारा एक मतलब रेंज लेकर के वो फार्मा फ्रेंचाइजी या PCD का काम करते हैं। और जो लोग ये काम करते हैं वो बेटर वे से जानते हैं कैसे काम करना है, कैसे करते हैं। तो बहुत सारे इसमें फ़ायदा क्या होता है, जो लोग PCD करते हैं वो बहुत कम इन्वेस्टमेंट में, कोई टेन थाउजेंड से कोई ट्वेंटी थाउजेंड से मतलब अपना काम को स्टार्ट कर सकते हैं, मार्केट में सेल करके अपना मतलब लाइवलीहुड का प्रबंध कर सकते हैं, जीवन यापन का प्रबंध कर सकते हैं। दोस्तों, ये इसका बेनिफिट होता है। लेकिन अब प्रश्न है कि क्या PCD को रन करना, माने जैसे तैसे उसको माने खींचना और PCD को प्रॉफिटेबिलिटी में लाना, एक प्रॉफिट में रन करना, दोनों में काफ़ी अंतर है दोस्तों। क्योंकि PCD का काम जो होता है, this is not a joke, उसमें प्रॉफिट जनरेट करना इतना आसान नहीं होता है जितना आप सोच लेते हैं, खासकर पोस्ट कोरोना पीरियड में। जब से कोरोना का दौर ख़त्म हुआ है, ये पाँच सालों में ये बहुत टफ हो गया है, वेरी कॉम्पिटिटिव हो गया है।
पहली बात। दूसरी बात यह है कि इसको गवर्नमेंट भी जब से बहुत सारा प्रधानमंत्री जन औषधि या इस तरह के जो माने जेनरिक को जो प्रमोशन कर रही है, उसमें और भी ये टफ हो गया है दोस्तों। मतलब हर केमिस्ट के पास अपना फ्रेंचाइजी है, हर केमिस्ट के पास अपना PCD कंपनियां हैं, मोस्टली डॉक्टर्स के पास अपनी PCD कंपनियां हैं, मोस्टली कंज्यूमिंग कस्टमर्स के पास अपना PCD कंपनियां हैं या फार्मा फ्रेंचाइजी है। तो इस तरह के दौर में अगर आप एक मतलब मार्केटिंग पर्सन होकर के, एक माने फार्मा के पर्सन होकर के अगर आप करते हैं तो यहाँ पे आपको बहुत टफ है प्रॉफिट जनरेट करना। अगर आप प्रॉफिट जनरेट कर लेते हैं और कर रहे हैं तो आपको मेरा सैल्यूट है। लेकिन अब बात करेंगे कि कैसे हम लोग इसको रन कर सकते हैं। अगर आ गए हैं तो ठीक है, आ गए हैं, इसको रन करना है। तो सबसे पहला काम करना है दोस्तों कि आपको जो है एक डॉक्टर का लिस्ट जो बनाते हैं आप लोग, एक सॉलिड लिस्ट बनाना है जिस डॉक्टर से आपका अच्छा रिलेशंस होता है, गुड रिलेशन होता है, और आपको वहाँ पे करीब करीब एक हेडक्वार्टर में मतलब 100 डॉक्टर का लिस्ट बनाना है, एक आइडिया लिस्ट बनाना है जिस डॉक्टर में पोटेंशियलिटी हो, दम हो, और वहाँ पे 10 डॉक्टर पे हाईली फोकस करना है जहाँ पे आपको अच्छा रिलेशंस हो, जहाँ से महीने में आप पाँच हज़ार दस हज़ार का सेल निकाल सकते हैं 10 डॉक्टर्स से। बाकी 90 डॉक्टर्स पे जो है आप जब काम करते हैं तो वहाँ भी प्रयास कीजिए कि हज़ार दो हज़ार का आपका प्रिस्क्रिप्शन निकले दोस्तों, पहली बात है। दूसरी बात ये भी सच्चाई है दोस्तों कि जब आप काम शुरू करते हैं, मान लिया आप प्रीवियसली किसी कंपनी में काम कर रहे होंगे, जब नया शुरू करते हैं तो जिस डॉक्टर से आपको हाईली एक्सपेक्टेशंस होगा कि आपको लिखेंगे, वो सारे डॉक्टर नज़र मोड़ लेते हैं, मुंह मोड़ लेते हैं, आपको इग्नोर करते हैं, वो नहीं स्टार्ट करते हैं, नहीं लिखते हैं। जहाँ जहाँ आपको एक्सपेक्टेशंस रहता है कि हमारा गुडविल का डॉक्टर है, हमारे परिचित डॉक्टर है, हमको सपोर्ट करेंगे, वहाँ आपको सपोर्ट ऑलमोस्ट नहीं मिलता है दोस्तों। तो वहाँ आपको नए सिरे से तैयारी करना पड़ता है, नए कस्टमर्स को ढूंढना पड़ता है, क्योंकि प्रीवियसली किसी कंपनी में काम करना और अपना फार्मा फ्रेंचाइजी में काम करना, PCD में काम करना, दोनों में ज़मीन आसमान का अंतर है दोस्तों, याद रखिएगा। तो आपको सॉलिड लिस्ट बनाना है और कुछ डॉक्टर पे फोकस करना है। दूसरा दोस्तों, आपको जो है एक स्पेशलिटी पे जाना है। स्पेशलिटी पे जाने का मतलब ये होता है कि आप ऐसा नहीं कि सब कुछ करने लगे, जीपी है, ईएनटी है, ऑर्थो है, आपको न्यूरो है, साइकेट्रिक है, सब पे मत जाइए। देखो, आप कोई एक स्पेशलिटी या दो स्पेशलिटी पे आप जाइए। जैसे अगर आप गायनिकोलॉजिस्ट में जा रहे हैं, गायनी डॉक्टर में जाइए, आप स्पेशलिटी में जाइए। ऑर्थो में अगर आपका एक्सपीरियंस हो तो ऑर्थो में जाइए। अगर आपको मान लिया अगर कार्डियक डायबिटीज में एक्सपीरियंस है तो उसमें जाइए। मतलब किसी एक मोस्टली प्रयास कीजिए एक हाईली स्पेशलिटी में जाइए और उसमें वर्क कीजिए। माने जहीं तहीं कुछ भी स्टार्ट मत कीजिए, स्पेशलिटी में जाइए और वहाँ अकॉर्डिंगली आप उसके अनुसार जो है आप दस प्रोडक्ट, बीस प्रोडक्ट, जितना प्रोडक्ट का रेंज होता है, प्रोडक्ट जितना कम रहेगा अच्छा है। मान लीजिए चलते हैं दस प्रोडक्ट पे आप काम कीजिएगा, दस से पंद्रह प्रोडक्ट पे तो बहुत सफिशिएंट है। आप स्पेशलिटी पे जाइए। तीसरी बात क्या होता है कि आप थोड़ा वॉल्यूम बिल्डिंग वाला प्रोडक्ट लाइए दोस्तों। आज के डेट में आप पैरासीटामोल से या एसेक्लोफेनिस बेच करके या निमोसलाइड बेच करके आप बहुत ज़्यादा वॉल्यूम को जनरेट नहीं कर सकते हैं। तो जैसे मैंने, अगर आप इनफर्टिलिटी में जाते हैं तो बहुत सारा होता है कि बॉक्सेस जो होते हैं पाँच हज़ार छः हज़ार रुपये बॉक्स होता है, या और भी बहुत सारा सेगमेंट होता है जहाँ पे देखिए है कि बहुत कॉस्टली प्रोडक्ट होता था। आपके पास कम से कम दो तीन ब्रांड ऐसा होना चाहिए जो वॉल्यूम बिल्डिंग होना चाहिए दोस्तों, तभी आप सेल को जनरेट कर पाते हैं, कर पाइएगा दोस्तों। तीसरी बात दोस्तों आपको ये है कि आप जो है हमेशा जो है एक कैलकुलेटिव रिस्क लीजिए दोस्तों। मतलब कहने का मतलब देखिए, आप हर डॉक्टर को आप सीआरएम कीजिएगा ये संभव नहीं है, और सीआरएम करने के बाद ही हर डॉक्टर लिखेगा ये भी संभव नहीं है, क्योंकि आज के डेट में एक सिस्टम हो गया है कि एक अनार सौ बीमार पे के जैसा है। मतलब एक डॉक्टर जो है करीब करीब एक प्रोडक्ट पे माने करीब करीब पच्चीस तीस कंपनियां से पैसा ले लेती हैं या सीआरएम करा लेती हैं और उनका कुछ नहीं लिखती दोस्तों, मतलब या बहुत कम लिखती हैं। कहने का मतलब कोई डॉक्टर को अगर तीस बॉक्स लिखने की क्षमता है और एक बॉक्स का मान लें अगर एक हज़ार रुपया दाम है तो थर्टी थाउजेंड अगर एक कंपनी के लिखेगा तो सेल होगा, दो कंपनी के लिखेगा तो हो सकता है कि पंद्रह पंद्रह हज़ार सेल हो, पंद्रह पंद्रह बॉक्स। लेकिन वो सारे कम डॉक्टर लोग भी क्या करते हैं कि एक ही प्रोडक्ट पे तीस तीस कंपनियां से अपना मतलब उनका नेगोशिएशन हो जाता है। उस केस में क्या होता है कि डॉक्टर आपको मान के चलिए महीने में अगर एक बॉक्स लिख भी दिया तो एक बॉक्स बिकता नहीं है, वहाँ पाँच स्ट्रिप छः स्ट्रिप बिकेगा दोस्तों, तो वहाँ आप लॉस में होते हैं। तो जहाँ देखिए कि आपको एक कैलकुलेटिव रिस्क लेना है, जहाँ आपको देखिए डॉक्टर से आरओआई मिलता है, रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट, वहीं पे आपको खर्च करना है दोस्तों, और आपको वहीं पे आपको कैलकुलेटिव होकर चलना है, नहीं तो आप बहुत दिन तक सर्वाइव नहीं कर पाइएगा, आप प्रॉफिट जनरेट नहीं कर पाइएगा दोस्तों। आपको बहुत ही कैलकुलेटिव होकर के चलना है दोस्तों। चौथी बात है कि आप जो है ऑलवेज जो है स्मॉल गिफ्टिंग को प्रेफर कीजिए। हर डॉक्टर को मतलब बहुत बड़ा बड़ा गिफ्टिंग या बहुत बड़ा बड़ा मतलब सर्विसेज देने से अच्छा है कि आप हर मंथ कुछ ना कुछ स्मॉल कम्प्लीमेंट्स, स्मॉल गिफ्टिंग कीजिए ताकि ब्रांड का रिमाइंडर हो। और बाकी आपको दस के अलावे मतलब हंड्रेड में दस डॉक्टर पे आप जो करना है कीजिए, सी आर एम वगैरह कीजिए, लेकिन बाकी नाइन्टी डॉक्टर को जो है आप स्मॉल गिफ्टिंग कीजिए और वहाँ पे ब्रांड रिमाइंडर कीजिए, तो एक रिलेशंस बन जाएगा। या उसी नाइन्टी डॉक्टर्स में कोई आपका टेन डॉक्टर्स ऐसा निकल जाएगा, पाँच डॉक्टर निकल जाएगा जो आपको सुपर कोर डॉक्टर के रूप में आपको प्रिस्क्रिप्शन को दे दोस्तों। तो ये आपको मान के रखिए कि आपको ये काम करना है, स्मॉल गिफ्टिंग को प्रेफर करना है।
और दूर से देखने में लगता है दोस्तों को PCD में या फार्मा Frenchise में बहुत सारा बेनिफिट है, लेकिन जब आप डेप्थ में जाइएगा तो आप मान के चलिए कि ऑलमोस्ट जो है आप थर्टी परसेंट ऑन एवरेज जो है आप निकाल पाइएगा, मतलब बेनिफिट दोस्तों। लगता है कि हम इतना में खरीदेंगे इतना में बेचेंगे। पांचवी बात क्या है दोस्तों कि आप क्या कीजिए कि आप एक स्टैंडर्ड अपना सेट कर लीजिए कि हमको इस प्रोडक्ट को मतलब फिश मार्केट की तरह काम नहीं करना है। कोई अगर कोई अगर मैंने कंपनी दे रहा है अगर दस दिन का डील तो हम उसको दस पाँच का देंगे, कोई दस पाँच का दे रहा है तो हम उसको दस दस का देंगे। आप इस भाग दौड़ में मत पड़िए, आप अपना एक स्टैंडर्ड मानक सेट कीजिए कि हमको इसके बिलो नहीं जाना है। हमको अगर हम दस प्लस पाँच देते हैं डील, दस प्लस छः देते हैं डील, या उसका नेट रेट इतना आता है, इसके बिलो हमको नहीं जाना है। अपना प्रॉफिट ऑफ मार्जिन देख करके, आपका लैंडिंग प्राइस क्या पड़ता है उससे अपना मार्जिन देख करके एक स्टैंडर्ड फिक्स कीजिए, उससे नीचे नहीं जाना है। जहाँ मतलब आज बोलेगा कि हमको इतना लेस दीजिए, कल बोलेगा उतना लेस दीजिए, परसों बोलेगा और ज़्यादा लेस दीजिए, उस केस में आप फंस जाइएगा, उसका कोई अंत नहीं है। तो आप अपना एक स्टैंडर्ड सेट कीजिए, एक मानक सेट कीजिए, हमको इससे नीचे नहीं जाना है, इससे बिलो रेट पे हमको नहीं देना है, इससे ज़्यादा हमको डील बोनस नहीं देना है। आप अपने आप में यहाँ रिजिड रहिए दोस्तों। अगर उस भाग दौड़ में चलिएगा तो एक से एक कॉम्पिटिटिव युग में लोग कुछ से कुछ करने को तैयार हैं। आप अपना एक स्टैंडर्ड मानक सेट कीजिए और मैक्सिमम डॉक्टर से कवरेज कीजिए। आप आप प्रयास कीजिए कि आपको डेली कम से कम जब घर से निकलते हैं तो दस से बारह कॉल आप डेली कीजिए। जितना आपका मैक्सिमम कवरेज होगा उतना आपको बेनिफिट होगा। उसमें आपको नए नए कस्टमर्स मिलेंगे और हो सकता है कि उसी कस्टमर्स में कोई आपको सुपर खोर बन जाए। आप एक दो डॉक्टर पर भरोसा नहीं कर सकते हैं दोस्तों। तो यहाँ पे आप कैलकुलेटिव लिस्ट लीजिए, मैक्सिमम कवरेज कीजिए, डेली कम से कम दस से बारह कॉल कीजिए। और एक काम और कीजिएगा दोस्तों कि आप कभी भी किसी भी जो भी आप डॉक्टर के पास जाते हैं, जो भी आप केमिस्ट के पास जाते हैं, जो भी जाते हैं, वहाँ आप ये कभी मत बोलिए कि हम इसके मतलब मालिक हैं, ये हम कंपनी हम रन करते हैं, कभी भूल के ही मत बोलिएगा। ऐसा बोलने का मतलब है कि उन लोग और आपसे डिमांड करेंगे और आपसे बोलेंगे और ये दीजिए, वो दीजिए, ऐसा दीजिए, वैसा दीजिए। आप ऑलवेज वहाँ एक एक एम्प्लॉय की तरह आप काम कीजिए। वहाँ आपको है, हालांकि डॉक्टर लोग सब समझ ही जाते हैं या केमिस्ट लोग समझ ही जाते हैं, लेकिन आपको प्रयास करना है कि अपने लेवल से कुछ शो ऑफ वाला काम नहीं करना है, कोई नहीं बताना है कि मेरा है, हम रन करते हैं, ऐसा करते हैं, वैसा करते हैं। आप ज़्यादा वहाँ बनने का कोशिश मत कीजिएगा। आप एज एन एम्प्लॉय जाइएगा, उसके रूप में बात कीजिएगा, उसको जो जानना है जानने दीजिएगा, तब जाके आप ये कर सकते हैं। नहीं तो डॉक्टर जैसे ही जाना है कि इसकी ऑल एंड सोल रिस्पॉन्सिबिलिटी इनकी है, इन्हीं के अंडर में रन होता है, तो और मांगेगा कि हमको ये सर्विस दीजिए, वो सर्विस दीजिए, इतना दीजिए, उतना दीजिए, पता चला आपको लेने की देनी पड़ जाएगी और वहाँ आपको जनरेट नहीं कर पाएंगे, आप प्रॉफिट जनरेट नहीं कर पाएंगे। इसलिए ऑलवेज आपको कैलकुलेटिव होना है, आपको मैक्सिमम डॉक्टर को कवर करना है, आपको सुपर कोर डॉक्टर बना के काम करना है, आपको एक कैलकुलेटिव रिस्क लेना है, आपको स्मॉल गिफ्टिंग करना है, आपको एक अपना मानक स्टैंडर्ड सेट करना है कि हमको इसके बिलो नहीं जाना है तो नहीं जाना है। और आपको डेली आपको कम से कम 10 से 12 कॉल कीजिए। आप डॉक्टर्स के साथ स्ट्रॉन्ग रिलेशंस बनाइए, मजबूत रिलेशन बनाइए और उसको कुछ कुछ सीआरएम कर करके या स्मॉल गिफ्टिंग को सीमेंटिंग करते रहिए। दोस्तों यही रास्ता है। आप जब तक कैलकुलेटिव नहीं होइएगा, आप फार्मा कंपनी को, PCD को या फार्मा फ्रेंचाइजी को बहुत ज़्यादा दिनों तक रन नहीं कर सकते हैं दोस्तों, क्योंकि दूर से देखने में लगता है कि ऐसा है वैसा है, प्रॉफिटेबल है, लेकिन अंदर आप डेप्थ में जाइएगा तो आप चाहे जितना भी डील बोनस दे दीजिएगा, आपको मतलब समझिए एक एक टैबलेट के लिए बहुत मारामारी है, बहुत कंपटीशन है, बहुत कंपटीटिव युग है दोस्तों। तो यहाँ बहुत होशियारी से बिल्कुल अपना आँख को खोल करके, दिमाग को खोल करके, मतलब ओपन रख करके सारे सोच समझ कर आपको काम करना है, पूरे खुले माइंड से काम करना है और बहुत बारीकी से काम करना है, बहुत सोच समझ के काम करना है। आज के डेट में दोस्तों जैसे तैसे काम कीजिएगा तो आप फंस जाइएगा और आप लॉस में चल जाइएगा, आपको रन करना मुश्किल हो जाएगा। क्योंकि आप जब रन करते हैं तो अगर मान के चलिए, अगर, अगर आप सपोज कीजिए खुद ही रन करते हैं या स्मॉल टीम लेकर रन करते हैं, आपका जब तक एक, एक हेडक्वार्टर जब तक आपका अगर 2 लाख का नहीं आता है, आप वहाँ से प्रॉफिट जनरेट नहीं कर पाते हैं दोस्तों। क्योंकि आपको कम से कम आपका भी तो अगर मान लीजिए ओवरऑल अगर सब डिडक्शन कर के अगर आपको 30% का बचता है तो अगर आप 2 लाख सेल कीजिएगा दोस्तों, तभी आपको 60,000 रुपया आप बचा पाइएगा। और हर घर में आज के डेट में फिफ्टी सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़ खर्च है दोस्तों। तो ये बात को आपको मानना पड़ेगा और अपने हिसाब से चलना पड़ेगा, अपने अनुसार चलना पड़ेगा, अपने बजट के अनुसार चलना पड़ेगा और बहुत कैलकुलेटिव होकर चलना पड़ेगा। अगर दोस्तों ये सब काम कीजिएगा तो आप PCD को प्रॉफिट में रन करा सकते हैं और आप ग्रो कर सकते हैं दोस्तों। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों, सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि आप सब्सक्राइब करते हैं तो मेरा भी मोटिवेशन मिलता है। आप सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को जरूर क्लिक करें ताकि आपको मेरा नोटिफिकेशन मिल जाए वीडियो का। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching this video.